Good morning to all of you. Study India Adda online platform पे आप सभी का स्वागत है। और आज का वीडियो में हम लोग ये वीडियो नंबर सेकंड हो रहा है जिसमें Trigonometery का ट्रिक्स देखने जा रहे हैं। जब भी आप अपने क्लासेस में Trigonometery पढ़ाई करते होंगे तो अक्सर सारा एंगल याद हो जाता होगा, लेकिन सैंतीस और तिरपन वाला जो एंगल है इसका वैल्यू जो है वो काफी ज्यादा कंफ्यूजन करता था। ठीक है, ये सबके साथ होता है। आइए आज के वीडियो में इसे बहुत ही आसानी तरीका से हम लोग समझेंगे और साथ में लिख भी लेंगे सारा एंगल। कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है, अगर आप चाहते हैं इस टाइप का वीडियो और आपके लिए लाया जाए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ इस वीडियो का जो लाइक का टारगेट है वो जितना जल्द हो सके सौ प्लस लाइक का टारगेट पूरा कर दीजिए। उसके बाद सेकेंड वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही बेहतरीन आने वाला है। देखिए इसको कैसे लिखेंगे। सबसे पहले जब भी क्वेश्चन में आपको साइन तिरपन, कॉस तिरपन, कॉस सैंतीस, टेन सैंतीस यानी तिरपन और सैंतीस वाला एंगल लिखने को आ जाए तो सबसे पहले क्या करना है, बिना कुछ सोचे समझे रफ सीट पे एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रा कर लेना है। राइट एंगल ट्रायंगल जिसमें एक कोण जो होता है साथियों वो नब्बे डिग्री का होता है। ठीक है, एक कोण हमारे यहाँ पे क्या हो गया, ये नब्बे डिग्री का कोण हो गया। ठीक है, आपने पढ़ा होगा, हल्का फुल्का तो सबको नॉलेज होता है ना भाई ट्रिगो का, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ट्रिगो। नब्बे डिग्री जो एंगल होता है उसके सामने वाला साइड को हम लोग हाइपोट्यूनस कहते हैं, यानी कर्ण बोलते हैं। ये जो साइड है वो सबसे बड़ा होता है, सबसे लंबा होता है। ठीक है, तो इसका जो वैल्यू हो गया वो पांच हो गया। जनरली साइन थर्टी सेवन कॉस फिफ्टी थ्री में जो भी डाटा यूज होता है वो तीन, चार और पांच। तो नब्बे डिग्री के सामने वाला साइड हाइपोटेनस, ये सबसे बड़ा साइड है, इसीलिए इसका वैल्यू पांच लिख दिए। एक एंगल को हमको थर्टी सेवन ले लेना है और एक एंगल को फिफ्टी थ्री ले लेना है। थर्टी सेवन फिफ्टी थ्री से बड़ा है या छोटा है? सर छोटा है, तो थर्टी सेवन के सामने वाला साइड छोटा होगा। ठीक है जी। अच्छा, उसी तरीका से फिफ्टी थ्री देखिएगा, फिफ्टी थ्री बड़ा है थर्टी सेवन से, तो ये हो गया बड़ा, यानी ये चार हो गया। अब आप कुछ भी पूछ लीजिए, मैं मिनटों में लिख दूंगा, है ना, सेकेंडों में। जैसे सर पहला साइन थर्टी सेवन का लिख लेते हैं, है ना, साइन थर्टी सेवन साइन थीटा क्या होता है? Perpendicular by hypotenuse, P by H आपने पढ़ा होगा, ठीक है। 37 अब देखना है, 37 के सामने वाला साइड, कोई भी कोण का सामने वाला साइड परपेंडिकुलर होता है, लंब जिसे हम लोग बोलते हैं। 90 डिग्री को छोड़ के, क्योंकि 90 डिग्री के सामने वाला साइड को हाइपोटेनस बोलते हैं, कर्ण बोलते हैं, ये डिफिनेशन है हाइपोटेनस का भी, ठीक है। तो 37 का सामने वाला साइड यानी ये वाला साइड, ठीक है, सामने वाला साइड 3, ये परपेंडिकुलर हो गया, और हाइपोटेनस कितना है भाई? 5 है, तो तीन बाई पांच लिखा गया, बहुत आसानी से लिख सकते हैं ना। उसी तरीका से आप बोलिए तो कॉस 37 का लिख देता हूं। कॉस 37, कॉस 30, कॉस थीटा क्या होता है? बी बाई एच, यानी आधार बाई कर्ण होता है साथियों, ठीक है। कॉस 37 सामने वाला साइड तो परपेंडिकुलर हो गया, तो इसको छोड़ के ये वाला साइड बेस हो गया, यानी चार बाई पांच लिख देंगे, है ना। उसी तरीका से tan 37 का लिख लो, इतना इजी है। tan 37 tan theta क्या होता है? पी बाई बी, है ना, परपेंडिकुलर बाई बेस। 37 के सामने वाला साइड परपेंडिकुलर 3 हो गया, बेस 4 हो गया, ठीक है। ये हो गया हमारा कुल मिलाकर साइन 37 कॉस 37 tan 37 का। साइन 53, साइन थीटा क्या होता है? पी बाई एच, ठीक है। देखो 53 साइड के सामने वाला, हमको 53 एंगल के सामने वाला साइड देखना है, 4 है, है ना, तो 4 हमारा परपेंडिकुलर हो गया और हाइपोटेनस तो 5 है ही, चार बाई पांच। उसी तरीका से लिखो cos thirty, cos 53, cos 53 B by H. देखो 53 के सामने वाला साइड तो परपेंडिकुलर हो गया, लेकिन हमको आधार चाहिए, बेस चाहिए, तो ये 3 हो गया, है ना, तो तीन बाई हाँ हाइपोटेनस 5। उसी तरीका से tan 53 का मान लिख लेंगे। tan 53 क्या होता है? पी बाई बी, है ना, तो परपेंडिकुलर देख लो, 53 के सामने वाला साइड 4 और बेस हो गया 3, चार बाई, ठीक है। अब जल्दी से इसका रेसिप्रोकल लिख लेंगे, इनवर्स वाला, है ना। साइन के उल्टा बोलो, साइन का उल्टा होता है कॉसेक, कॉसेक 37 क्या हो जाएगा? तो पांच बाई तीन हो जाएगा सर। उसी तरीका से आ, सेक 37, कॉस का उल्टा सेक 37 सर हो जाएगा पांच बाई चार। टेन का उल्टा कॉट, कॉट 37 हो जाएगा सर चार बाई तीन। कॉसेक 53 लिख लीजिए सर पांच बाई चार, क्योंकि रिवर्स करना है ना। कॉस का उल्टा सेक, यानी सेक 53 लिख लीजिए सर पांच बाई तीन। टेन 53 यानी कॉट 53 लिख लीजिए सर, टेन का उल्टा कॉट, ये हो जाएगा तीन बाई चार। क्लियर है? तो कितना आसानी से 37 और 53 वाला हम लोग लिख सकते हैं। बस याद क्या रखना है बच्चों, आपको याद रखना है कि सबसे पहले क्वेश्चन में अगर दिख जाए 37 53, अगर हम कंफ्यूज हैं, हमें वैल्यू याद नहीं है, तो सिंपल सी ये ट्रायंगल को आपको ड्रा कर लेना है रफ पेपर पे, जिसमें ध्यान रखना है कि छोटा एंगल के सामने छोटा वैल्यू लिखेंगे और बड़ा एंगल के सामने बड़ा वैल्यू लिखेंगे। उसके बाद आपसे जो कुछ पूछे आप सजा देना, आ जाएगा। यहां पे कुछ और याद रखना चाहते हो तो याद रख सकते हो। क्या याद रखना चाहते हो, जैसे देखो साइन 53 क्या है, चार बाई पांच, कॉस 37 चार बाई पांच, यानी साइन 53 और कॉस 37 का जो वैल्यू होता है वो सेम होता है। ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अच्छा और देख लेते हैं, जैसे कि कॉस 53 तीन बाई पांच होता है, उसी तरीका से साइन 37 तीन बाई पांच, यानी कॉस 53 और साइन 37 का वैल्यू आपको सेम देखने को मिलेगा, ठीक है जी। उसी तरीका से tan 53 देखो कहां गया, tan 53 चार बाई तीन होता है, है ना। उसी तरीका से कॉट 37 भी आपको देखने को मिलेगा भाई, चार बाई तीन होता है, ठीक है। अच्छा अगला देख लेते हैं, ग्रीन देख लेते हैं। हाँ कॉस 53 जो है वो पांच बाई चार है, सेक 37 का वैल्यू पांच बाई चार, यानी कॉसेक सॉरी कॉसेक 53 और सेक 37 का वैल्यू आपको सेम देखने को मिलेगा, है ना। अच्छा अगला देख लो, सेक 53, सेक 53 का वैल्यू पांच बाई तीन है और कॉसेक 37 का वैल्यू पांच बाई तीन है, यानी सेक 53 और कॉसेक 37 का वैल्यू बिल्कुल सेम है। अगला देख लो, रेड से कर लेता हूं, कॉट 53, ध्यान से देखना, कॉट 53 का वैल्यू तीन बाई चार और tan 37 का वैल्यू तीन बाई चार, यानी कॉट 53 और tan 37 जो है वो इस, इसका वैल्यू जो है वो सेम होता है। आप देख सकते हैं कितने आसान तरीका से हम लोग ये जितने भी Trigonometery फंक्शन है इसका वैल्यू आसानी से याद रख सकते हैं। बस क्या रखना है, क्या याद रखना है, एक बार और रिकॉल कर लो। जैसे कुछ भी पूछे tan 37 का वैल्यू, सर मुझे कंफ्यूजन लग रहा है tan 37 का वैल्यू क्या होगा, क्या करेंगे, सबसे पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रा कर लेंगे, ठीक है। ये 90 डिग्री सर सामने वाला साइड जो है वो हो जाएगा हमारा 5 हो जाएगा, ठीक है। ये अगर 37 है सर तो सामने वाला साइड जो हो जाएगा वो 3 हो जाएगा। ये अगर 53 है सर तो सामने वाला साइड 4 हो जाएगा। हमसे पूछ रहा है सर क्वेश्चन में tan 37, tan theta पढ़े हैं सर कि P बाई बी होता है, ठीक है। तो देख लो tan 37 के सामने वाला साइड जो हो गया वो परपेंडिकुलर हो गया, यानी 3 और बेस जो है वो 4 हो गया, तीन बाई चार। देखो तो tan 37 इसमें तीन बाई चार है, tan 37 टेन थर्टी सेवन तीन बाई चार। तो इस टाइप से आप इस चीज को याद रख सकते हैं साथियों, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई करते रहिए और जो लाइक का टारगेट है उसे जितना जल्द पूरा कर दीजिए ताकि आप सभी के लिए फिर एक और वीडियो लेकर आए। Thank you so much.